Welcome once again to my channel Rahul India Entertainment. आज मैं दिखाने वाला हूं आपको In Ear Monitor जो कि है C C A N R A model मेरे पास। जिनको नहीं पता मैं बता दूं, जिस तरीके से अपने हेडफोन्स, ईयरफोन्स, ईयरफोन वायरलेस होते हैं, उसी तरह से ये कैटेगरी होती है ईयरफोन्स की जिसको हम बोलते हैं In Ear Monitor. ये ईयरफोन से अलग होते हैं, क्यों अलग होते हैं ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके अंदर क्या खासियत है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और मैं सबसे पहले इसमें दिखाता हूँ क्या-क्या मिलता है आपको। तो चलिए सबसे पहले इस बॉक्स को खोल के देखते हैं इसके अंदर हमें क्या मिलता है। ये बॉक्स कुछ इस तरीके से खुलता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको ईयरफोन दिखेंगे जो कि इन ईयर मॉनिटर्स हैं। तो चलिए इसको भी खोल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या है। आ, इसको खोलने के बाद हमें कुछ इस तरीके से इसके अंदर चीज़ें मिलती है। ये हो गया इसका ईयरफोन, अलग से ही ये आते हैं, इस तरीके से लगे हुए आते हैं। इसको आप सिंपली बाहर निकाल लेंगे इस तरह से, है ना कुछ अलग। दोनों को निकाल लेते हैं हम बाहर। तो भाई ये इस तरीके से इसमें पैक आते हैं अलग से। यही एक ख़ास बात है जो इनको ईयरफोन से अलग बनाता है। और साथ के साथ इसके अंदर मिलती है केबल कुछ इस तरीके से, और इसमें मिलते हैं ये एक्स्ट्रा ईयर प्लग्स और एक छोटा सा वारंटी कार्ड, और इसमें मैनुअल भी है। अब जैसे कि आपने देखा कि ये दोनों अलग-अलग आते हैं, ये इसमें कनेक्टेड नहीं आता है। इसका रीज़न है क्यों ये कनेक्टेड नहीं आता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले मैं इसको इसमें प्लग कर लेता हूँ। अब यहाँ देखेंगे आप, इसको लगाना बहुत सिंपल है। यहाँ पे इसको केबल को सिंपल पकड़ेंगे और यहाँ पे इसको ऐसे प्लग कर देंगे इस तरीके से। सेम इसी तरीके से दूसरा वाला भी हम लगा देंगे। अब जब ये In Ear Monitor यूज़ करने के लिए रेडी है, मैं इसके बारे में थोड़ी और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ आपको। जब भी आप लाइव परफॉर्मेंसेस देखते हैं, स्टेज शोज़ देखते हैं, आपने देखा होगा कि जो परफॉर्म कर रहे हैं उनके कान में एक ईयरफोन लगा होता है जिसकी केबल कान के पीछे से जा रही होती है। ये वही चीज़ है जिसे In Ear Monitor बोलते हैं। एक नॉर्मल ईयरफोन कुछ इस तरीके से होता है और एक In Ear Monitor कुछ इस तरीके से होता है।
चलिए वीडियो में अब आगे चलते हैं और अब मैं आपको In Ear Monitor से नॉर्मल ईयरफोन में पहले फ़र्क बताता हूँ और फिर इसके फीचर्स भी। सबसे पहला तो फ़र्क है इन दोनों के लुक में। आप देख सकते हो ये दोनों में दोनों दिखते किस तरीके से है। अगर मैं इसको कान में लगाता हूँ एक नॉर्मल ईयरफोन को तो इस तरीके से होगा और एक In Ear Monitor जो है कान के पीछे से इस तरह आएगा। आप देख सकते हैं दोनों की लुक कितनी फ़र्क है। ऑब्वियसली जो है In Ear Monitor कान में दिखने में काफ़ी फ़र्क और काफ़ी अच्छा लगता है। जैसे कि हमारे ईयरफोन के अंदर एक स्पीकर होता है या एक ड्राइवर होता है, उसी तरीके से हमारे In Ear Monitor के अंदर दो या उससे ज़्यादा ड्राइवर्स होते हैं, इसीलिए इसकी साउंड क्वालिटी ईयरफोन से बेटर होती है। चलिए मैं अब आपको कंफर्ट के बारे में बताता हूँ। जब आप एक ईयरफोन पहनते हैं नॉर्मल ईयरफोन, तो ये आपके कान में कुछ इस तरह से रहता है और जो यहाँ पे थोड़ा सा वेट डालता है तो आपको फील होता है कि कान में कुछ है। लेकिन जब आप In Ear Monitor पहनते हैं तो ये आपके कान के पीछे से इस तरह जाता है, तो आपके कान के ऊपर बिल्कुल भी वेट नहीं आता है और थोड़े टाइम में आपको फील होना बंद हो जाता है कि कुछ आपने पहना हुआ है। तो ये बहुत कंफर्टेबल होते हैं, बल्कि ये इससे भारी होने के बाद भी आ, बिल्कुल पता नहीं चलते कि आपने कुछ पहना हुआ है। अगला पॉइंट हम डिस्कस करते हैं आइसोलेशन का। आ, जब हम ईयरफोन पहनते हैं तो ये कुछ हमारे कान में सिर्फ यहाँ तक कवर करते हैं, ये सारा पोर्शन जो है कवर नहीं होता है। तो लेकिन अगर आप इसमें देखेंगे In Ear Monitor में ये पूरा पोर्शन यहाँ तक कवर कर लेता है, तो ये नॉइज़ कैंसिलेशन काफ़ी अच्छा देता है, आइसोलेशन बहुत अच्छा देता है। और इसको अगर आप लगा लेंगे, ठीक से प्लग इन कर लेंगे दोनों कानों में, तो बाहर की आवाज़ आनी काफ़ी हद तक बंद हो जाती है। इसका अगला पॉजिटिव पॉइंट ये है कि मान लीजिए आपके ईयरफोन की केबल ख़राब हो जाती है तो उस केस में पूरा ईयरफोन ही चेंज होता है। बट इसके अंदर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि अगर इसकी केबल किसी वजह से ख़राब हो जाए तो आप सिंपली इसको ऐसे करके निकाल देंगे और ये निकलने के बाद आप नई केबल ऑर्डर कर लेते हैं और इसको लगा के इसको आप दोबारा से यूज़ कर सकते हैं बिना कोई प्रॉब्लम के। अगला पॉजिटिव पॉइंट इसका ये है कि ये जो In Ear Monitor है, आपको वायर्ड अगर यूज़ करना है तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको वायरलेस यूज़ करना चाहते हैं तो इसकी केबल ब्लूटूथ वर्जन में भी आती है, आपको सिंपली यहाँ से निकाल लेंगे और उस वाले ब्लूटूथ वर्जन वाली केबल में लगा लेंगे और ये आपका ब्लूटूथ बन जाएगा। अब इसकी थोड़ी साउंड क्वालिटी की बात करते हैं तो स्पेसिफिकली मैं CCA NRA model के बारे में बात कर रहा हूँ, बाकी जो है उनके लिए नहीं। तो मैं जैसे नॉर्मल ईयरफोन यूज़ करता था, उसके बाद जब मैंने इसको स्विच किया तो मैंने नोटिस किया कि काफ़ी सारी ऐसी बीट्स थी जो कभी मैंने गानों में सुनी ही नहीं। बहुत हल्की हल्की कुछ बीट्स थी, कुछ साउंड्स थी जो मैंने कभी नोटिस ही नहीं करी थी। But in ear monitor use करने से वो सारी बीट्स और साउंड बहुत आसानी से सुनाई दे रही थी।
तो मान लीजिए जैसे मैं पहले अगर कोई गाना सुनता था तो मैं गाना चूज़ करता था और फिर सुनता था, लेकिन जब इन ईयर मॉनिटर मैं यूज़ करता हूँ तो मैं कोई भी गाना सुनता हूँ मेरे को पूरी डिटेल सुनाई देती है और सारे गाने बहुत ही अलग तरीके से सुनाई देते हैं। तो ये कुछ एक खासियत होती है इन ईयर मॉनिटर की जो कि आपके म्यूज़िक लिसनिंग को थोड़ा सा अलग कर देती है। इसीलिए शायद जो सारे म्यूजिशियंस वगैरह है वो इन ईयर मॉनिटर ही यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ ईयरफोन। चलिए अब बात करते हैं इसके प्राइस की। ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का है ये। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप क्लिक करके करंट प्राइस चेक कर सकते हैं, जो डिटेल्स है आपको मिल जाएगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ आया होगा क्या फ़र्क होता है एक इन ईयर मॉनिटर में और एक ईयरफोन में। तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी नई वीडियो बनाऊँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं टाइम टू टाइम पे व्लॉग्स बनाता रहता हूँ, कहीं ना कहीं जाता रहता हूँ, कुछ अनबॉक्स करता रहता हूँ, कुछ कुछ नया करते हैं, तो आपको हमेशा उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए और मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.